जय हिंद दोस्तों, आप सभी को स्वागत है फिर से अपने यूट्यूब चैनल RK STUDY में। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। दोस्तों हम सभी के पास समय बहुत ही कम है और BIHAR POLICE RE-EXAM 2024 में बहुत ही जल्द होने वाली है, तो इसके लिए हम सभी को बहुत ही जल्द और अभी से ही तैयारी में रात दिन एक करके लग जानी है। तो चलिए एक नंबर क्वेश्चन से शुरू करते हैं। जो भी क्वेश्चन कराएंगे वो सभी क्वेश्चन को आप सभी ईमानदारी पूर्वक से रिवीजन कीजिएगा, नोट कीजिएगा और कितने क्वेश्चन कर पा रहे हैं उस सभी को कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। और आप सभी से एक और रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि इस वीडियो को आप सभी अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए दोस्तों के पास में। तो चलिए एक नंबर क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही मजा आने वाली है दोस्तों। और ये सभी क्वेश्चन आप सभी ईमानदारी पूर्वक से कीजिएगा। दोस्तों एक नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि वायुमंडलीय दाब को किससे मापा जाता है। दोस्तों एक नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि वायुमंडलीय दाब को किससे मापा जाता है, तो इसका राइट से याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बैरोमीटर से मापा जाता है। तो चलिए दो नंबर क्वेश्चन को देखते हैं क्या कर रहा है। दो नंबर क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे दोस्तों। दोस्तों दो नंबर उसी तरह से करा है कि पृथ्वी पर जल कितने प्रतिशत भाग पर फैली है, ठीक है। तो याद रखिएगा इसका राइट आंसर याद हो, ए, या, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इकहत्तर प्रतिशत भाग पे जल फैली हुई है, ठीक। क्वेश्चन नंबर तीन को देखिएगा दोस्तों, पृथ्वी, पृथ्वी पर ऋतु परिवर्तन किस कारण से होते हैं। जैसे में दोस्तों हम सभी सिंपल भाषा में समझते हैं कि पृथ्वी पर हमारे वायुमंडल में कैसे मौसम परिवर्तन होती है, कभी ठंडा, कभी गर्मी, कभी बरसात का मौसम, ये सब कैसे परिवर्तन होता है। तो इसका राइट से याद रखिएगा सभी परिवर्तन परिक्रमण के कारण होता है। तो इस the right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो चलिए क्वेश्चन नंबर चार की तरफ बढ़ते हैं। सभी क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चार बोला है कि उपसौरिक एवं अपसौरिक को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दोस्तों, एपसाइडेड रेखा। एपसाइड रेखा क्या हो जाएगा दोस्तों, एपसाइड रेखा। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच क्या कर रहा है दोस्तों, पृथ्वी पर सर्वाधिक सूर्य ताप कहाँ पर होती है। तो इसका राइट आंसर याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स को पढ़ेंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सिक्स बोला है कि पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का द्रव्यमान कितना है। तो याद रखिएगा option number one by eighty one यानी कि एक बटा इक्यासी हो जाएगा। Option number is the correct हो जाएगा सी। चलिए क्वेश्चन दोस्तों, पृथ्वी का सुरक्षा बल्ब किसे कहा जाता है। तो याद रखिएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ज्वालामुखी को कहा जाता है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ को देखेंगे दोस्तों। दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठ बोला कि समुद्री जल की औसत लवणता कितनी होती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C thirty five percent, thirty five percent. तो I hope video की क्वालिटी और साउंड आप सभी को परफेक्ट जा रही होगी और आप सभी लाइव चैट को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, मेहनत लगती है। चलिए कहीं से उठा के कॉपी पेस्ट हम नहीं करते हैं, बहुत मतलब बहुत कोशिश करते हैं कि आपके सामने नए नए कंटेंट को पेस्ट किया जाए। चलिए कर रहे हैं नौ नंबर क्वेश्चन को, सर्वाधिक लवणता किसकी है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर नौ बोल रहा है कि सर्वाधिक लवणता किसकी है। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दोस्तों, वान झील को, वान झील को। Option number B is the correct हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर दस को देख लेते हैं दोस्तों।
क्वेश्चन नंबर दस बोला है दोस्तों, पृथ्वी का औसत घनत्व कितना है? तो याद रखिएगा इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पाँच दशमलव पाँच ग्राम या सेमी। ठीक है, option number A is the correct हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन, हाँ क्वेश्चन नंबर ग्यारह को देखिएगा दोस्तों। दोस्तों क्वेश्चन नंबर ग्यारह बोला है कि तमिलनाडु के तटों या क्रोमोमंडल तट पर वर्षा किसके कारण होती है? ठीक है, तो बताइएगा इसका राइट हो जाएगा option number is the C correct हो जाएगा दोस्तों, उत्तर पूर्वी या लौटती मानसून से होती है। ठीक है, चलिए is the option number C is the correct हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह को देखेंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर बारह क्या बोला उसको ध्यान से पढ़ेंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर बारह बोला है कि पृथ्वी पर ताप की वृद्धि के लिए सबसे ज़्यादा जिम्मेदार गैस कौन है? कौन सा गैस है जो कि पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा ताप की वृद्धि करती है? तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दोस्तों, सी ओ टू के कारण पृथ्वी पर ताप में वृद्धि होती है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह को। दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह बोला है कि पृथ्वी पर दो आकांक्षाओं के बीच की दूरी होती है, तो याद रखिएगा इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एक सौ ग्यारह किलोमीटर की दूरी होती है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह को देख लेते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चौदह बोला है कि दोस्तों भारत में सर्वाधिक वर्षा होती है, मतलब किस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है? तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दक्षिण पश्चिम मानसून से, दक्षिण पश्चिम मानसून से A number is the right answer हो जाएगा। दोस्तों इस रिक्वेस्ट की वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, शेयर नहीं करते हैं दोस्तों। दोस्तों क्वेश्चन नंबर पंद्रह बोला कि पृथ्वी गोल है किसने कहा था? दोस्तों पृथ्वी गोल है किसने कहा था? तो इसका राइट आंसर याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दोस्तों, आर्यभट्ट ने कहा था कि पृथ्वी गोल है। और शून्य की खोज किसने किया था एक बार कॉमेंट कर दीजिएगा, इसका राइट आंसर क्या होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह को देखेंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सोलह बोल रहा है कि ओजोन परत किस मंडल में पाई जाती है, बताइएगा जी। तो दोस्तों इसका राइट से याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दोस्तों, समताप मंडल पे, समताप मंडल पे ओजोन परत पाई जाती है। ठीक है, चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह को। दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्रह बोला है कि ध्रुवीय एवं विषुवतीय व्यास के बीच अंतर है, मतलब ध्रुवीय एवं विषुवतीय व्यास के बीच के अंतर क्या है? तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर पी हो जाएगा इज द करेक्ट, यानी बयालीस किमी यानी किलोमीटर की अंतर है। चलिए महासागरों की औसत गहराई कितनी होती है? दोस्तों दोस्तों क्वेश्चन नंबर अठारह बोला है कि महासागरों की औसत गहराई कितनी होती है? तो याद रखिएगा option number is the correct हो जाएगा डी, चार हज़ार मीटर, चार हज़ार मीटर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस को देख लेते हैं दोस्तों, मजा आने वाली है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर उन्नीस बोल रहा है कि वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है? दोस्तों क्वेश्चन नंबर उन्नीस बोला है कि वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है? तो याद रखिएगा option number A is the correct हो जाएगा दोस्तों, क्षोभ मंडल। क्या हो जाएगा दोस्तों? क्षोभ मंडल is the correct option, option number A. चलिए क्वेश्चन नंबर बीस को देख लेते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर बीस को देखेंगे दोस्तों, बहुत ही मजा आने वाली है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर बीस, बीस बोला कि पृथ्वी किस दिशा में घूम रही है? जो हमारी पृथ्वी है वो किस दिशा से, मतलब किस दिशा में घुस, घूम रही है? तो याद रखिएगा option number is the A correct हो जाएगा, पश्चिम से पूर्व की तरफ घूम रही है दोस्तों, पश्चिम से पूर्व की तरफ पृथ्वी हमारी घूम रही है यानी घूर्णन कर रही है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन को देखते हैं, इक्कीस नंबर पूर्वक से पढ़िएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर इक्कीस बोला कि पृथ्वी को अक्ष पर घूमने की क्रिया कहलाती है।
दोस्तों 21 नंबर क्वेश्चन बोला है कि पृथ्वी को अक्ष पर घूमने की क्रिया कहलाती है, तो याद रखिएगा option number B is the correct हो जाएगा, परिभ्रमण हो जाता है। ठीक है, option number B is the correct हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 को देख लेते हैं दोस्तों, बहुत ही मजा आ रही है दोस्तों। हम्म, दोस्तों कह रहा है कि पृथ्वी पर दिन और रात होता है। दोस्तों पृथ्वी पर दिन और रात क्यों होता है, इसका रीजन क्या है, तो इसका राइट से याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दोस्तों, घूर्णन या परिभ्रमण के कारण होता है। जब पृथ्वी घूर्णन या परिभ्रमण के कारण ही दिन रात होती है। ठीक है, ये सभी क्वेश्चन आपको BIHAR POLICE के एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगी। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 23 को देख लेते हैं दोस्तों। और आप सभी को बिलीव नहीं हो रही है दोस्तों, कोई बात नहीं है, जो भी व्यक्ति अगर हमारी वीडियो देखकर BIHAR POLICE के एग्जाम देने जाते हैं तो गारंटी देते हैं कि इस सब ए, जो भी क्वेश्चन हम कराएं उसमें से अगर क्वेश्चन ना देखने को मिले तो फिर आप बोलिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 23 को देखते हैं दोस्तों। दिन एवं रात बराबर होती है। दोस्तों दिन एवं रात बराबर होती है, कब होती है, तो याद रखिएगा विषुवत रेखा पर, विषुवत रेखा पर दिन और रात बराबर होती है। ठीक है, विषुवत रेखा पर। चलिए क्वेश्चन नंबर चौबीस को देख लेते हैं दोस्तों। दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौबीस बोला है कि भूपर्पटी पर ओ की, ओ की, तो याद रखिएगा option number A is the correct हो जाएगा, छियालीस दशमलव छः प्रतिशत। ठीक है, 25 क्या करा दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहलाती है, प्रतिशत मात्रा कितनी है। दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहलाती है, प्रतिशत मात्रा कितनी है, तो याद रखिएगा option number is the D correct हो जाएगा दोस्तों, 180 डिग्री देशांतर रेखा पे अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहलाती है। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 को देखेंगे, मतलब सॉरी 26 को देखेंगे दोस्तों, 26 को। क्वेश्चन नंबर 26 को देखेंगे, भारत का मानक समय कहलाती है। दोस्तों भारत का मानक समय कहलाती है, क्या कहलाती है, तो बिरासी दशमलव पाँच डिग्री पूर्व, ए, ए, पूर्वी देशांतर रेखा पे। दोस्तों इसका राइट से याद रखिएगा option number B is the correct हो जाएगा, बिरासी दशमलव पाँच डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा पे। चलिए क्वेश्चन नंबर 27 को देख लेंगे दोस्तों। और एक बार आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। दोस्तों भूपर्पटी में प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है। दोस्तों भूपर्पटी में प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है कौन सा है, तो option number A is the correct हो जाएगा दोस्तों, ऑक्सीजन। क्या है, oxygen, A number is the correct option number. चलिए क्वेश्चन नंबर 28 को देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 28 को देखेंगे दोस्तों। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 28 बोला कि विषुवत रेखा पर दो देशांतरों के बीच अधिकतम दूरी कितनी होती है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 28 बोला कि विषुवत रेखा पर दो देशांतरों के बीच अधिकतम दूरी कितनी होती है, तो याद रखिएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C is the correct हो जाएगा, एक सौ ग्यारह दशमलव दो, ए, तीन दो किलोमीटर। ठीक है, एक सौ ग्यारह दशमलव तीन दो किलोमीटर की दूरी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर तीस की तरफ बढ़ते हैं, सॉरी उनतीस की तरफ न बढ़ेंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 29 को देखेंगे दोस्तों, समान खारपेन वाले स्थानों को मिलाकर खींची गई रेखा क्या कहलाती है। दोस्तों समान खारपेन वाले स्थानों को मिलाकर खींची गई रेखा क्या कहलाती है, तो याद रखिएगा ना ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दोस्तों, आइसो।
है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीस को देख लेते हैं दोस्तों। दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीस बोला है कि दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी है, मतलब दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी क्या हो जाएगा, तो इसका option number A is the correct हो जाएगा दोस्तों, गोरे। ठीक है, option number A is the correct हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर थर्टी टू को देखेंगे दोस्तों। दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी वन बोला है कि पृथ्वी पर ऊर्जा का मूल स्रोत क्या है। दोस्तों पृथ्वी पर ऊर्जा का मूल स्रोत क्या है, तो याद रखिएगा option number A is the correct, sorry option number D is the correct हो जाएगा, सूर्य, जो कि पृथ्वी पर ऊर्जा का मूल स्रोत है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू को देखते हैं, बत्तीस नंबर क्वेश्चन को देखेंगे ध्यानपूर्वक। दोस्तों क्वेश्चन नंबर बत्तीस बोला कि पृथ्वी की वायु ज्ञात करने की विधि क्या है, मतलब पृथ्वी कितना पुराना है उसको ज्ञात करने की विधि क्या है, तो याद रखिएगा option number B is the correct हो जाएगा दोस्तों। दोस्तों तैंतीस नंबर क्वेश्चन बोला कि पृथ्वी एक घंटे में घूमती है, तो याद रखिएगा option number C is the correct हो जाएगा, पंद्रह, ठीक है, एक डिग्री सेल्सियस। चलिए क्वेश्चन नंबर पैंतीस को देखेंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पैंतीस को देखेंगे दोस्तों, बहुत ही मजा आ रही होगी। पृथ्वी के अंदर प्रति बत्तीस मीटर की गहराई में जाने पर तापमान में कितनी की वृद्धि होती है। दोस्तों पैंतीस नंबर क्वेश्चन बोला है कि पृथ्वी के अंदर प्रति पृथ्वी के अंदर प्रति बत्तीस मीटर की गहराई में जाने पर तापमान कितनी वृद्धि होती है, तापमान की कितनी वृद्धि होती है, यही पूछ रहा है। तो याद रखिएगा option number C is the correct हो जाएगा, एक डिग्री सेल्सियस। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर छत्तीस को देखेंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर छत्तीस बोल रहा है कि दोस्तों पृथ्वी का सुरक्षा कवच कहलाता है। दोस्तों पृथ्वी का सुरक्षा कवच क्या कहलाता है, तो याद रखिएगा option number A is the correct हो जाएगा, ओजोन परत, जो कि अभी दोस्तों ओजोन परत बहुत ही क्षतिग्रस्त हो रही है और हो भी चुकी है, तो इसके लिए हमें बचाने की बहुत ही ज़रूरत है, नहीं तो हमारी मानव जाति दिन पर दिन बीमारियों से ग्रसित होती रहेगी। चलिए क्वेश्चन नंबर सैंतीस नंबर देखेंगे, जीरो डिग्री जीरो डिग्री देशांतर रेखा कहाँ से गुजरती है। दोस्तों सैंतीस नंबर क्वेश्चन बोला है कि जीरो डिग्री देशांतर रेखा कहाँ से गुजरती है, तो याद रखिएगा option number C is the correct हो जाएगा, लंदन से जीरो डिग्री देशांतर रेखा से गुजरती है। चलिए क्वेश्चन नंबर अड़तीस को देखेंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर अड़तीस को देख लेंगे एक बार। दोस्तों कह रहा है रेडियो ध्वनि किस मंडल से परिवर्तित होती है। दोस्तों उनचालीस नंबर क्वेश्चन बोला है कि रेडियो ध्वनि किस मंडल से परिवर्तित होती है, तो याद रखिएगा option number B is the correct हो जाएगा, आयन मंडल से। क्या हो जाएगा दोस्तों, आयन मंडल से। चलिए क्वेश्चन नंबर चालीस को देखेंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चालीस बोल रहा है दोस्तों पृथ्वी पर उपसौर किस तिथि को होती है। दोस्तों पृथ्वी पर उपसौर किस तिथि को होती है, तो याद रखिएगा option number B is the correct हो जाएगा, तीन जनवरी को। क्या हो जाएगा दोस्तों, तीन जनवरी को। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर इकतालीस को देखेंगे दोस्तों।
क्वेश्चन नंबर इकतालीस को देखिएगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस बोला कि पृथ्वी पर अपसौर किस तिथि को होती है? अपसौर किस तिथि को होती है पृथ्वी पर? याद रखिएगा option number C is the correct हो जाएगा चार जुलाई को। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर बयालीस को देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर बयालीस को देख लीजिएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर बयालीस बोला कि पृथ्वी पर दिन रात कब बराबर होती है? दोस्तों पृथ्वी पर दिन रात कब बराबर होती है? तो याद रखिएगा option number D is the correct हो जाएगा, यानी तेईस सितंबर को और इक्कीस मार्च को दिन और रात बराबर होती है। ठीक है, option number D is the correct, यानी ये दोनों ऑप्शन सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर तैंतालीस को देखते हैं दोस्तों। दोस्तों क्वेश्चन नंबर तैंतालीस बोला है कि एक डिग्री, एक डिग्री देशांतर बराबर होती है। दोस्तों तैंतालीस नंबर क्वेश्चन बोला है कि एक डिग्री देशांतर बराबर होती है, तो याद रखिएगा option number A is the correct हो जाएगा, चार मिनट के बराबर होती है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर चौवालीस को देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चौवालीस बोला है बहुत ही जबरदस्त दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चौवालीस बोल रहा है कि पृथ्वी की संपूर्ण बाह्य परत क्या कहलाती है? दोस्तों चौवालीस नंबर क्वेश्चन बोला है कि पृथ्वी की संपूर्ण बाह्य परत क्या कहलाती है, तो याद रखिएगा option number D is the correct हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट हो जाएगा option number D is the correct. चलिए क्वेश्चन नंबर पैंतालीस को देखते हैं नेक्स्ट सेशन। दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन समाप्त होती है। इसी तरह की कंटेंट और वीडियो देखने के लिए आप अपने यूट्यूब चैनल RK STUDY को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, और वीडियो अच्छी लगी तो आप सभी एक बार लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर दीजिएगा। और जो दोस्तों जो दोस्तों जो भी क्वेश्चन कराएं ये सभी Bihar police RE-EXAM के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को इग्नोर मत कीजिएगा और वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में कल शाम सात बजे इसी तरह की कंटेंट के साथ। तब तक के लिए मेरे दोस्त आप सभी अपना ध्यान रखिएगा। मिलते हैं, जय हिंद।